Hello everyone, welcome to our YouTube channel. इस वीडियो में आपको बताऊंगा बड़े कठिन से कठिन शब्दों को अंग्रेजी में आसानी से लिखने के लिए। तो इस वीडियो को जरूर शुरू से लेकर के लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ दोस्त एक लाइक जरूर कर दीजिए और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिए ताकि वो भी सीख सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए क्या भाग्य विधाता है। क्या है? भाग्य विधाता। तो भो का क्या होता है? बी एच। तो बी एच आपको लिखना है पहले, बी एच, बी एच मात्रा है ए तो ए लगाना है, आधा गो है तो जी, यो है तो वाई, भाग्य यहाँ पे जोर लग रहा है तो ए लगाना, B H A G Y भाग्य। उसके बाद विधाता है तो भी हर्षिका है तो आई, दो है तो डी एच, इसमें भी मात्रा है तो ए, फिर तो है तो टी, फिर मात्रा है तो आ। भाग्य B H A ji Y, भाग्य V I D H A T A, भाग्य विधाता। क्या बना? भाग्य विधाता। तो यहाँ देखिए क्या है, सरकरा है। क्या है? सरकरा। तो तालम से क्या होता है? एस एच, बिना मात्रा का फिर भी आपको ए लगाना है, एस एच ए। उसके बाद रेप का होगा R K A R A, S H A R K R A, सरकारा। क्या बन गया? सरकारा। ध्यान से आप लोग देखिए। यहाँ देखिए क्या है, भाग्यशाली है। क्या है? भाग्यशाली। फिर आपको देना है बी एच, तो बी एच ए, फिर गो का होगा जी, यहाँ पर भी भाग्य है यानी जोर लग रहा है तो आपको यहाँ पे आग लगाना B H A ji Y भाग्य सा, एस एच ए सा, उसके बाद लो का एल, भाग्यशाली, ज़्यादा जोर नहीं लग रहा है, दीर्घिका में आपको आई ही लगाना है। तो B H A G Y S H A L E भाग्यशाली, भाग्यशाली। तो यहाँ देखिए क्या मंत्र मुग्ध है। क्या मंत्र मुग्ध। तो मो का क्या लिखना? एम, मो का एम, अंशुआ है तो A N T R, M A N T R मंत्र, और उसको मुग्ध आपको यहाँ पे ए लगा देना है, मुग्ध लिखना है क्योंकि M A N T R मंत्र मुग्ध, एम यू जी, धोखा क्या होता है? D H, M A N T R M U G D H मंत्र मुग्ध। क्या बना? मंत्र मुग्ध। ध्यान से आप लोग देखते रहिए। तो देखिए यहाँ पे क्या है, भाग्यरथी है। क्या? भाग्यरथी। फिर आपको भो का क्या लिखना है? बी एच, बी एच ए, गो का जी, फिर यो का वाई ए, भाग्य, उसके बाद रथी, आर ए र थी के लिए टी एच आई, भाग्य B H A ji Y भाग्य आर ए टी एच भाग्य रथी। क्या बना? भाग्य रथी। तो यहाँ देखिए क्या है, संघर्ष है। क्या है? संघर्ष। तो सो के लिए क्या लिखना? एस, अंशवा है तो A N, S A N संघर्ष, तो जी एच ए, रेफ का होगा ए, फिर R S N G H A, S N G H A R A S S, संघर्ष, S A N G H A R A S S, संघर्ष। क्या बना? संघर्ष। तो यहाँ देखिए क्या भावनात्मक है, क्या है? भावनात्मक। तो भाव के लिए क्या लिखना? B H, B H A V, भावना, B H A V N A, भावना। उसके बाद तमक है तो टी एम ए को का के, तो B H A V N A Bhavna, T M A के तमक, भावना तमक। क्या बना? भावना तमक। तो यहाँ देखिए क्या कनिष्का है, क्या कनिष्का, तो को के लिए क्या लिखना? के, ए, नो के लिए एन, फिर हर्षिका है तो I S H, फिर को का के, फिर यहाँ पर मात्रा है तो A, K A N I S H K, Kanishka. क्या बन गया? कनिष्का। तो आगे देखिए क्या है, कर्म योगी। क्या है? कर्म योगी। पहले लिखिए कर्म, उसके बाद योगी। तो के ए रेप का हो जाएगा आर एम, कर्म, यहाँ तक बन गया कर्म, उसके बाद योगी, तो वाई ओ जी आई योगी, K R M Y O ji I, कर्म योगी। तो यहाँ देखिए क्या है, कर्मठ है, क्या है? कर्मठ। तो फिर को का क्या होगा? के ए, उसके बाद एफ का आर, कर, उसके बाद मठ, एम ए टी एच मठ, K R M A T H कर्मठ। क्या बना? कर्मठ। तो यहाँ देखिए दोस्त क्या है, कर्मानुसार है, क्या है? कर्मानुसार। तो को का क्या लिखना है? के ए, फिर रेफ का होगा आर, मो है तो M A, K R M A Karma, उस नुसार है तो एन यू नु, उसके बाद सा है तो एस ए रो का R, K A R M A N U S A R कर्मानुसार। क्या बना? कर्मानुसार। तो यहाँ देखिए क्या है, परिपूर्ण है, क्या है? परिपूर्ण। तो पो के लिए क्या लिखते हैं? पी ए, रो के लिए आर, फिर हर्षि का है तो I, P A R I परिपूर्ण, पी यू आर एन पूर्ण, P A R I P U R N परिपूर्ण। क्या बना? परिपूर्ण। तो यहाँ देखिए क्या है, प्रलोभन है, क्या है? प्रलोभन। तो फिर पो के लिए क्या लिखना? पी, इसमें भी रो है तो आर ए, पी आर ए प्र लो, एल ओ लो, बी एच ए एन लोभन, P R A L O B H N प्रलोभन। क्या बना? प्रलोभन। तो यहाँ देखिए क्या प्रतिकार है, क्या प्रतिकार। तो फिर वो के लिए पी, इसमें रो है pro Sanju, P R A T I प्रति, उसके बाद कार है तो के ए आर car, P R A T I K R प्रतिकार। क्या बना? प्रतिकार। ध्यान से आप लोग देखते रहिए, लास्ट तक देखिए, तब फिर लास्ट में आपको देंगे बनाने के, तो उसको आप खुद से बना करके जरूर देखिएगा।
तो यहाँ देखिए क्या है, क्रियाकलाप है, क्या है, क्रियाकलाप। तो फिर को के लिए के, इसमें भी रो है तो आर आई, के आर आई वाई ए, क्रिया। उसके बाद कलाप है तो के ए एल ए पो के पी, के आर आई वाई के एल ए पी, क्रियाकलाप। क्या बना, क्रियाकलाप। तो यहाँ देखिए क्या है, गुणात्मक है, क्या है, गुणात्मक। को गो का क्या होता है, जी, हर्षु का है तो यू, फिर नो है तो N A, G U N A, गुना, उसके बाद तमक, टी एम ए, को का के, जी U N A T M A के, गुणात्मक। क्या बना, गुणात्मक। तो यहाँ देखिए क्या है, महासंग्राम है, क्या है, महासंग्राम। तो मो के लिए क्या लिखते हैं, एम ए, ह के लिए एच, फिर मात्रा है तो ए, एम ए एच, महासंग्राम। एस ए एन, संग्राम, तो जी आर ए एम, ग्राम, एम ए एच महा, S A N G R M, संग्राम, महासंग्राम। क्या बना, महासंग्राम। तो यहाँ देखिए क्या भावार्थ है, क्या भावार्थ। तो भा के लिए क्या लिखना है, बी एच, तो बी एच ए, फिर वो है तो भी ए, रेप का होगा आर, थो का होगा T H, B H A V A R T H, भावार्थ। क्या बना, भावार्थ। तो यहाँ देखिए क्या पदार्थ, क्या है, पदार्थ। तो पो का क्या होता है, पी ए, दो का डी ए, फिर रेप है तो आर, थो है तो T H, P A D A R T H, पदार्थ। क्या बना, पदार्थ। तो यहाँ देखिए क्या है, उत्साह है, क्या है, उत्साह। तो छोटा ऊ के लिए क्या लिखते हैं, यू, आधा तो है तो टी, सो है तो एस, फिर मात्रा है तो ए, हो का लिए एच, तो U T S A H, उत्साह। क्या बना, उत्साह। तो चलिए अब आपको देते हैं बनाने के लिए, जैसे कि सभी वीडियो में देते हैं, इस वीडियो में भी देते हैं आपको बनाने के लिए इन दस पंद्रह शब्दों को आप खुद से लिख करके जरूर देखिएगा। आप खुद से लिखिएगा, खुद से ट्राई करिएगा, तभी आप लोग अच्छे से सीखिएगा और आपका इस तरह अंग्रेजी भी मजबूत हो जाएगी। तो चलिए आप इन शब्दों को लिख करके देखिए। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो, अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। आप लोग शेयर नहीं करते हैं तो प्लीज़ जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप है सभी में शेयर कर दीजिए और लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिए। आप लोग लाइक नहीं करते तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। और जो जो इस चैनल पर नया देख रहे हैं और चैनल पर नया है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमको भी ज़्यादा मोटिवेट मिले और आपको भी सबसे पहले मेरा वीडियो पहुँचता रहेगा। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय।